पहले जो आप पर आरोप लगा हुआ उस आरोप को खतम करो यह जातिबादी के चक्र में नहीं रहना है दोस्तों पढ़े लिखे हो पढ़े लिखे की तरह काम करो ठीक है रोजगार चाहिए पढ़ रहे हो न रोजगार चाहिए तो हमारी देश को आगे लिखे जाना तभी रोजगार भी मिलेगा और मैं बिसेसे क्या बोलूँ आप तो खुद पढ़े लिखे हो यह भीण भाण और यह राजनीती के चक्र में नहीं आना है अनपढ़ वाले क्या बचाने के लिखे हैं यह क्या लिखा इन्हों ने हैं देश बचाने का नाम लेते हैं तो हमारे सामने आ करके टॉकिंग करें तम मैं इंसे पूछाने का मतलब क्या होता है बचाने का मतलब क्या है देश के मतलब किया है तो य। यह बोल रहा है। हमारी संपती बचाओ हमारे बेटे का मुख उपमुख मंत्रिप का पद बचाओ ये बोलो नअच्छा लगेगा मानिये लालू परसाद जी बहुत खेद हो रहा है पढ़े लिखे जमाने का अनुसर पढ़े लिखे की तरह बात किया करो पोस्ट प्रलिख दीए भाजपा भागाओ देश बचाओ देश बचाने का मतलब है इसका जवाब अब देना ये एक देश का जवान पूछ रहा है ठीक है हमारा हक है हमारा धीकार है आप से सवाल पूछने का और आपका जवाब देने का भी हक बनता है लेकिन गद्दारी नहीं चोरी नहीं चलेगा अब अब देश बहुत ही आगे बढ़ चुका है और तरक्की करने पर है देश को पीछे मत ले जाओ ठीक है वो समय नहीं रहा आज इंटर्नेट का जवाना है ठीक है घर पर जो बैठ करके मजे लेते हो कभी आकर के कास्मीर में ड्यूटी करो बरफ में चिल चिलचिलाती हुए धूप में चारफ में जाकर धूप में ड्यूटी करो रासथर में जाकर ड्यूटी करो अपने बच्च तो पर भी नेता मंत्रिया और घोटाले बाजी के चक्र में बरते हो भाजपा भगाओ और देश बचाओ ठैंक यू जाहिंद